Before we start, if you want to know about this topic in more detail, you can check the link to a blog post about this topic in the description below तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि क्या आपको Eyeball Combook Laptops लिने चाहिए या नहीं तो without wasting any time, let's get started अगर आप Eyeball Combook Series के Laptop लिना चाहेंगे ये वीडियो देखने के बाद तो आपको Best Eyeball Combook Laptops के Best Buy Links description में मिल जाएंगे तो सबसे पहले हम Eyeball Combook Series के बारे में बात करते हैं Eyeball Combooks Budget Range में आपको एक Windows Laptop का Experience देते हैं इसके कई models आते हैं जैसे Marvel 6, Premium और Excellence इन models में आपको minimum 2GB RAM देखने को मिल जाता है और maximum 4GB RAM देखने को मिल जाता है इस टोरेज की बात करें तो minimum 32GB स्टोरेज और maximum 64GB स्टोरेज वो अलग बात है कि आप इसको expand कर सकते हैं MicroSD Card या फिर अलग से Hard Disk लबाके प्रोसेसर की बात करें तो आपको अभी minimum Intel Atom X5 और maximum Intel Pentium Processor N4200 देखने को मिलता है मोस्त Combooks में आपको Intel का Celeron N3350 देखने को मिलता है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ Eyeball Combooks आपको रुपीज 9,990 से लेकर रुपीज 20,999 तक के price range में मिलेंगे इन में से कुछ Models में आपको Full HD Display भी देखने को मिल जाता है और सभी Eyeball Combook के Models में आपको Windows 10 Pre-Install मिलता है अब बात करते हैं कि क्या Eyeball Combook Series के Laptops को आपको लेना चाहिए या नहीं Eyeball Combook Series के Laptops जेनरली आपको Low Budget Range में एक Above Average Experience प्रवाइड करता है सबसे पहली बात हम इसे ज़्यादे एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते हम यह एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इसमें WWE 2K18 या इवन Fortnite भी चलेगा यह सिर्फ इन ही Laptops पर अप्लाई नहीं होता अगर आप कोई भी Laptop Under 20 के देना चाहता हैं तो उसमें आप इन गेम्स को रण नहीं कर पाओगे सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो Combo Qs को आती है वो है इसकी Slow Storage हाला कि आप इसको Extend कर सकते हो लेकिन Eyeball खुद ऐसा करने को recommend नहीं करता कि आप अलग से कोई Hard Disk लगाए आप इन Laptop में Normal Browsing, Movie देखना या Basic Games खेल पाओगे smoothly आप इन में Microsoft Office के Apps भी चला सकते हो लेकिन इससे ज़र आप इन Laptop से Expect मत करिए क्योंकि इतने budget में इतने specs में बस आपको इतना ही मिल सकता है लेकिन अगर आपका budget 20K तक जा सकता है तो आपको इससे बहतर options मिल जाएंगे लेकिन अगर आपका budget अंदर 15K है और आपको Laptop चाहिए तो I Will Combo is the best option for you इस वीडियो में बस इतना ही था बाकि आपको पता ही है कि वीडियो पसंद रहा हो तो क्या करना है